हे दोस्तों, welcome to my channel Trendy Unboxing. आज हम देखने वाले हैं कौन से डिशेस आपको गोवा में डेफिनेटली ट्राई करने हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ वो बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों पहले नंबर पर है समोसा। हाँ दोस्तों, समोसा गोवा में आपको पंजाबी समोसा और गोवन समोसा डेफिनेटली किसी भी रेस्टोरेंट या रोड साइड पर जो छोटा सा टी स्टॉल होता है उस पर मिल जाएगा। आप अगर गोवा में आते हो तो Goan samosa is one of the must try snacks. और दोस्तों कई कई रेस्टोरेंट्स पे आपको पंजाबी समोसा भी मिल जाएगा। दूसरे नंबर पर है कचौरी। हाँ दोस्तों, गोवा में आपको कचौरी भी मिल जाएगी। आप देख सकते हो ये जो कचौरी मैं खा रहा हूँ, दही है, खट्टी सी चटनी है और सेव भी है। दोस्तों ये काफ़ी अच्छी और काफ़ी टेस्टी कचौरी है, आपको ये गोवा में खाने को मिल जाएगी। नेक्स्ट नंबर पर है कांदा भजी। हाँ दोस्तों, कांदा भजी मतलब प्याज का पकोड़ा। दोस्तों गोवा में इसको हम कांदा भजी बोलते हैं। दोस्तों गोवा में ये one of the most popular dishes है। आपको ये किसी भी छोटे रेस्टोरेंट या बड़े रेस्टोरेंट पर भी मिल जाएगा। साथ ही साथ जो रास्ते पे जो छोटे टी स्टॉल्स होते हैं उन पे भी आपको ये कांदा भजी मिल जाएगी। नेक्स्ट नंबर पर है गोवन पाव भाजी। दोस्तों Goan pav bhaji one of the most popular dish है गोवा में। जो भी आउटसाइडर्स गोवा में आते हैं वो उन्होंने तो ये मस्ट ट्राई करना है। गोवा के लोगों का तो ये फेवरेट ब्रेकफास्ट है। साथ ही साथ आप जब रेस्टोरेंट में जाते हो तो आपको वो मिर्ची पकौड़ा भी देते हैं भाजी पाव के साथ। आप अगर गोवा में आए और आपने गोवन भाजी पाव ट्राई नहीं किया तो दोस्तों आपने गोवा का ट्रिप अधूरा ही छोड़ दिया है। तो दोस्तों जब भी आप गोवा में आए तो आप गोवा का भाजी पाव डेफिनेटली ट्राई कीजिए। और दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हो तो जल्दी से जाके दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ वो बेल आइकॉन दबाना ना भूले। ऑल्सो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ। Till then signing off from this video. जय हिंद, वंदे मातरम।